हेलो फ्रेंड्स मैं हूं रितू और मेरे किचन में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं आपके साथ सेर करने वाली हूं लिट्टी लिट्टी आप सभी जानते ही होंगे क्योंकि बिहार की बहुत ही फेमस रेशिपी है और बहुत ही टेस्टी होती है बहुत ही चटपटी होती है बहुत ही अच्छी स्नैक्स है और आप इसे सफर के लिए तो खासकर बहुत ही अच्छे से इसे तीन से चार दिन तक इंजोई कर सकते हैं आप कहीं लबी सफर पे जा रहे हैं यह जल्दी खड़ाब नहीं होती है चलिए आज देखते हैं इसकी रे लेकिन अगर आप पैकेट वाली सत्तू यूज़ कर रहे हैं तो थोड़ा साई से रोस्ट करना जरूरी होता है मैंने दोट से तीन मिनटी से रोस्ट कर ली है लो फ्लेम पे और आप मैं अपनी सत्तू को एक बॉल में निकाल लूँगी मैंने सत्तू को बॉल में निकाल ली है अब इस में डालूँगी दो बड़े चमच बाडी कटी हुई लैसुन दो बड़े चमच बारी कटी हुई हरी मिर्च क्योंकि यह बहुत चटपटी होती है वसे मिर्च अगर आप कम खाते हैं तो कम भी डाल सकते हैं और दो इंच का टुकड़ा मैं ग्रेट करके अध्रक का डाल रही हूं धेर सारी हरी धनिया बारीक कटी हुई धनिया मुझे बहुत पसंद है तो मैं इसको थोड़ी ज्यादा ही डालती हूं सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लोंगी इसमें लहसुन का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है इसलिए लहसुन थोड़ी ज्यादा डालते हैं इसमें मैं डाल रही हूं नमक आप अपने टेस्ट के अक क्योंकि इसे बहुत ही चटपटी बनानी होती है आटे में इसको जब मैं मैदे में फिल करूँगी तो यह नमक ज्यादा नहीं लगेगी अब यहां मैं ले रही हूं निम्बू का जूस मैंने तीन निम्बू का रस निकाल लिया है और वो मैं इसमें डाल रही हूं आप इस्पून की मेजरमेंट के हिसाब से भी डाल सकती है या फिर आप जब भी आप बनाते हैं तो फीलिंग को बनाने के बाद उसे मिक्स करके ट्राइ कीजिए टेस्ट कीजिए हम मैं डाल दे यूँ यहां अचार का मसाला यह सीकृट इनग्रिडियन्स है मस अचार का मसाला हर को यह नहीं डालता है लेकिन अगर आपने लिट्टि में अचार का मासाला डाल दिया तो उसकी जो फ्लेवर होती हो इतनी टेस्टी हो जाती है कि मैं बता नहीं सकती हूं.. यह बहुत ही डिलेसियस लगती है खाने में बहुत ही ज़्यादा चटपटी लगती है अचार का मसाला जरूर डाले और अपने हाथों से इस्पून से अच्छी तरह से मिक्स नहीं होगा क्योंकि जब हाथ से मिक्स करते हैं तो उसके फिलिंग ही कुछ अलग होती है और वह बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स होता है मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है सत्तू को अब इसे साइड में रख दूंगी यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक केजी मैदा और इसमें आप मैं डालूंगी वन इस्पून अजवाइन या कैरम सीट्स यह मैंने आइल रखी हुई है एक का टोड़ी यह पचास से साथ हमेल आइल होगी लगबग इसमें अब मैं डाल रही हूँ नमक नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए लेकिन इसमें बहुत ज्यादा नहीं डलनी है तो इसलिए मैंने वन एंद हाफ स्पून टी स्पून यूज की है और अब जो आयल ली थी मैंने वो थोड़ी थोड़ी करके डाल कर अच्छी ज्याधा फ्लेकी क्रंची टेस्टी बनेंगे अच्छी तरह से मिक्स कर लिए हूँ और अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मीडियम डो तैयार कर लोंगे ना बहुत ज्यादा हाद नो बहुत ज्यादा सौट एक मीडियम डो बनाकर तैयार कर लोंगे अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरी वीडियो को अपने फ्रेंड एंड फैमली के साथ जरूर सेर कीजिए अगर कोई मेरी रेसिपी से रिलेटेड कोई भी इंक्वाइरी है आपकी तो वह आप मुझे कमेंट सक्षन में लिखकर पूछ सकती है देखिए यहाँ पर मैंने मीडियम डो तयार कर ली है अब मैं इसकी लोई निकाल लूँगी तब तक अब एक बार अपनी सत्तू को चेक कर लेते हैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी यह थोड़ी सी ड्राइ लग रही है मुझे तो इसमें मैं दो तीन चमच पानी डालूँगी थोड़ी थोड़ी बहुत जादा नहीं बस दो तीन चमच पानी डालूँगी और हाथों से या स्पून से अच्छी तरह से मिक्स कर लोंगी ताकि यह बहुत ज्यादा जो ड्राइ थी ना वो तुरह कम हो जाएगी मैं देखो रोल करके अब इसकी में लोई निकाल लोंगी देखिए मैंने सारी लोई को कट कर ली है और अब अपनी दोनों हथेलियों के बीच में अच्छी तरह से नीट कर लूँगी लोई को ताकि इसमें क्रैक्स ना बचे और एक कटोड़ी का सेप दे दूँगी अब इसे अच्छी तरह से फिल कर लूँगी और इसे अपने फिंगर से दबा दबा कर अच्छी तरह से लॉक कीजिए क्योंकि अगर अच्छी तरह से ये लॉक नहीं रहेंगे तो जब हम इसे आइल में फ्राइ करेंगे तो ये फट जाएंगे इस तरह से मैंने इसकी सेपती है और एक मैं आपको रौंड सेप दे कर भी दिखाऊंगी जो भी सेप आपको पसंद है उस सेप की आपी से बना सकते है लिट्टी की एक अपनी अलग हिस्ट्री है कहा जाता है कि समराट सोग के टाइम में जब वो बहुत दूर के एरिये में जाते थे अपनी सैनकों के साथ लराई के लिए तो बहुत ज़्यादा रासन लेकर जाने में कठनाई होती थी सैनकों को इसलिए वो ऐसी चीजों की तालास में रहते थे जिससे कम से कम उन्हें उठा कर ले जाने की जरूरत हो और अच्छी मील तयार हो जा जिससे सैनकों का पेट भर सके और इसके लिए उन्होंने लिट्टी चोखा को बनाया था क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा चीजे नहीं लगती है आटा और सत्तो की जरूरत होती है और कहीं भी आग जला कर वो इसे कुप कर लेते थे देखिए इस तरह से भी आप इसकी से दे सकते हैं लिट्टी को बहुत तरीके से बनाई जाती है यहां पर मैंने ऑईल को गर्म कर लिए और ऑईल हमारी गर्म हो चुकी है कभी भी आईल को बहुत ज़्यादा हीट मत किजिए जब भी आप मैदे की चीज को फ्राइ करते हैं तो आईल जो है वो मीडियम हीट होनी चाहिए और गैस भी आपकी मीडियम से भी लो होनी चाहिए यानिकि लो मीडियम होनी चाहिए गैस ताकि हमारी जो कुकिंग प्रोसेस है वो स्लोली हो, बहुत ज्यादा जल्दी नहीं हो, इससे क्या होगा कि मैदा जो है वो अंदर से कच्ची नहीं रहेगी, बिल्कुल इवनली कुक होगा और बहुत ही अच्छी और परफेक्ट कुकिंग होगी आपकी, लिट्टी को आराम देखिए यह धीरे धीरे उपड़ाएगी, अपने लिट्टी को मैंने डाल दी है और धीरे धीरे से पलट पलट कर स्लो को खोने दूंगी, आराम आराम से इसे पलट कर दोनों तरफ से बारवार पलटते रहिए, क्योंकि अगर बहुत ज्यादा देर एक ही साइड से आप र लॉक है, जो हमने लिट्टी की लॉक की थी लोई को खुल जाएगी, इसलिए आराम से इसे पलट पलट कर कुक कीजिए, देखिए हमारे लिट्टी बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो गई है, और अब यह निकालने वाली हो गई है, अच्छी तरह से कुक हो गई है, अब करते हैं, देखिए हमारे लिट्टी बिल्कुल बनकर रेडी हो चुकी है, और लग रही है न, यह बहुत ही टेस्टी, बहुत ही टेस्टी बनी है, बहुत ही चटपटी है, आप भी इस रेसिपी को ट्राइ कीजिए, और अपने अनुभब मेरे साथ सेर कीजिए, कि आपने जो बनाए हो कैसे बने हैं, थैंक्स फ़र वाचिंग मैं वीडियो, बाबाई